हेलो एवरीवन, ये हैं मेरे नेबर्स की बेटियाँ और ये आज आ गई थी घर में। तो ये जो मैंने प्लांटर बनाए हैं ना डोल वाले, इन्हें देख के बहुत खुश हो रही थी कि आंटी आपने कैसे बनाए हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो कह रही छू के देख लूँ, मैं कहा हाँ हाँ उठा के देख लो तुम, कोई बात नहीं। फिर मैंने बच्चों को बताया कि आप इन्हें कैसे बना सकते हो, अगर आपके पास खाली डब्बे हैं तो आप उन्हें भी उससे भी बना सकते हो। ये तो छोटी छोटी सी बाल्टी थी, नहीं तो जो छोटे वाले गमले आते हैं ना टेन टेन रुपीज़ वाले, आप उनसे भी इन्हें बना सकते हैं। तो बड़े खुश हो रहे थे बच्चे देख के। और जिज्ञासा ही कहते हैं ना आविष्कार की जननी होती है, अगर मन में जिज्ञासा है कुछ करने की तो बच्चे फिर कर ही लेते हैं। तो आज देख रहे हैं शायद कल बच्चे बना लें। और वो कह रही थी आंटी लाइट जला के बहुत अच्छा लग रहा है। मैं कहा हाँ। और फिर उसने बंद कर दी। मैंने कहा कोई बात नहीं तुम जला दो। तो देखो लाइट जला के वाकई भी बहुत सुंदर लग रहे हैं।
हाँ खुद बनाए ना।
और आज मैं बनाऊंगी साग। और कल मुझे सब्जी मार्केट में साग इतना अच्छा मिल गया, देखो सर्दी की तरह सरसों भी मिल गई है, मेथी, बथुआ, चौलाई, पालक, पालक भी है, देखो सब चीज़ें मिल गई है जैसे सर्दी में मिलती है। और अभी मैंने मेहंदी भी घोल के रख रखी है, मैं मेहंदी भी लगाऊंगी आज। और मिर्च लाई थी रात तो वो भी धो के रख दी थी सारी अच्छे से। तो अभी पहले मैं लगाऊंगी मेहंदी। अब मेहंदी लगाने के बाद जितना टाइम मेरे पास होगा तो उतने टाइम में मैं फिर साग वगैरह बना लूँगी। तो चलिए मेहंदी लगा लेते हैं पहले। और मेहंदी मैं खुद ही हमेशा खुद लगाती हूँ, मतलब ऐसा मान लीजिए आप चार पाँच खुद बार खुद लगाई तो एक बार रेनू से लगवा लेती हूँ, नहीं तो हमेशा खुद ही लगाती हूँ। बहुत सालों से मैं खुद लगा रही हूँ मेहंदी, तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि भाई मैं नहीं लगा सकती। ऐसे ग्लव्स पहन के और शीशे के सामने खड़े होकर मैं आराम से लगा लेती हूँ, थोड़े थोड़े से बाल हटा के।
गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेहंदी लगा ली है, मेहंदी लगाने के बाद नहा भी ली हूँ। जिस बीच मेहंदी लग रही थी उतनी देर में साग काट के चढ़ा दिया था और पूजा हो गई है और कपड़े भी धुल गए हैं। अब बनाते हैं साग और नाश्ते में बस चाय और रस वगैरह ही ले लेंगे और फिर दोपहर को लंच में मतलब साग ही बनेगा। तो कटिंग करके चढ़ा दिया है देखो। और इस मौसम में भी सब चीज़ें मिल गई थी साग की, दिखाती हूँ मैं आपको। देखो काट के, देखो काट के मैंने बना दिया है, मिर्ची वगैरह डाल के अच्छे से।
बारीक काटती हूँ मैं काफ़ी। आ रही हूँ।
और साग को मैं हमेशा गलाती तो कुकर में ही हूँ, इस तरह साबुत मिर्च वगैरह डाल के काट के धो के चढ़ा देते हैं ना, तो गलाती तो कुकर में हूँ, लेकिन मैं घोटती हमेशा इसको हूँ हंडिया में। तो मैंने एक ही हंडिया बना रखी है, जब मुझे दूध बिलोना होता है तो इसी में मैं दूध बिलो लेती हूँ और इसी में मैं साग बनाती हूँ, क्योंकि अलग-अलग क्या रखूँ, धो के अच्छे से रख देती हूँ सुखा के। और आप ये सोच रहे होंगे कि इतनी गर्मी में सॉक्स क्यों पहन रखी हैं, तो मैंने अभी आपको बताया थी कि गर्मियों में मेरी एडियाँ ना थोड़ी सी हार्ड हो जाती हैं, तो मैंने जो नींबू ग्लिसरीन का घोल बनाया था ना, तो वो लगा के मैं सॉक्स पहन लेती हूँ, तो एडियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी मेरी। तो और अब मैं साग भी घुट रहा है मेरा धीरे धीरे, साग घुट गया है। अब हम लगा लेते हैं इसमें आलन। तो आलन में लगाऊंगी मक्का के आटे का, ये आटा सर्दियों का ही है, मैंने फ्रीजर में स्टोर कर लिया था। मैदा हुई, सूजी हुई या कुट्टू का आटा हुआ, मक्का का आटा हुआ, ये सब मैं फ्रीजर में स्टोर कर लेती हूँ, तो ये मेरे पास सालों साल बने रहते हैं और ख़राब भी नहीं होते हैं। फ्रिज में नहीं, फ्रीजर में स्टोर करती हूँ। तो थोड़ा सा मक्का का आटा ले लिया, इसमें पानी डाल के एक पेस्ट बना लेंगे और हम इसे डाल देंगे साग में। अगर आपके पास मक्का का नहीं है तो आप बेसन का भी लगा सकते हैं, गेहूं का भी लगा सकते हैं। कुछ लोग तो हमेशा गेहूं का ही लगाते हैं, जैसा भी आप खाते हैं आप वैसा बना सकते हैं। और ये बेमौसम का साग है, लेकिन मेरा इतना मन कर रहा था देख के लाने का, तो मैं ले आई हूँ। अब जैसे आलन लगा दिया है तो मैं हंडिया में से इसे पलट दूंगी वापस कुकर में खदकाने के लिए, और साग बन जाएगा हमारा एकदम। और इसमें अधिकता मैं डालती हूँ, मतलब अच्छे से ज़्यादा सा अदरक डालती हूँ, लहसुन तो हम डालते नहीं हैं, और ज़्यादा सा ही हींग डालते हैं बस। छोंक मैं नहीं लगाती हूँ साग में, जिस टाइम बनाते हैं उस टाइम नहीं लगाते हैं, अगर शाम को खाना है तो हम छोंक लेते हैं। और साग वाग बनने के बाद खाना वाना तो हो गया था, अब तो टाइम शाम का हो गया है। दिन में तो मुझ में पता नहीं क्यों थक गई, बहुत सो गई थी, तो अब उठी हूँ। तो ये देखो यहाँ पे मैं कितने भी अच्छे गमले लगा लूँ तो यहाँ पे ये सूख रहे हैं। सीजन में मैंने चार बार यहाँ के गमले बदल दिए हैं, लेकिन फूलों वाले प्लांट लगाती हूँ वो सूख जाते हैं। और ये यहाँ पे दो तरह के गमले हो गए हैं, तो इसलिए अब की बार मैं क्या करने वाली हूँ, इन्हें चेंज करके यहाँ पे दूसरे लगाऊंगी ताकि परमानेंट लग जाए। इसके लिए मैं दो गमले भी लेके आई हूँ, तो पहले इन्हें ऊपर लेके चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि कौन से गमले लेके आई।
ये मैं लाई हूँ दो प्ला पोट बाहर रखने के लिए,
ये वाला?
हाँ, तो ये इसमें लगा दूंगी मैं। और ये अलग अलग कलर के हो गए थे। अरे गेंदा लगाया था ना, ये एक तो सूख ही गया है ना चले, तो इसलिए ये वेस्ट ही है। और ये मैंने कुछ कटिंग लगाई थी Rio प्लांट की, ये बढ़िया चल रही है, तो ये वाली इनमें लगा दूंगी, सुंदर भी लगेंगे रखे हुए।
थोड़ा सा दिया और दे देते।
और जब पायल घर में होती है तो काफ़ी मदद कर देती है मेरी। उसने मट्टी का तसला पकड़ा दिया मेरे को और ये खुरपी वगैरह भी पकड़ा दी कि आप कर लो काम। तो अब मैं इसमें दो दिए रख देती हूँ नीचे की तरफ, जो इसमें ड्रेनेज होल है उनमें दिए रख दिए हैं मैंने। वैसे तो इनमें प्लास्टिक के पोट भी रख सकते हैं आप जिनमें पौधे लगे हुए, लेकिन इनका मुंह इतना बड़ा नहीं है कि इनमें पोट ये ऐसे ही आ जाएंगे, तो इसलिए मैं इनमें से निकाल के ही इन्हें लगाऊंगी इसमें। और इन्हें लगाए हुए मुझको कम से कम एक डेढ़ महीना हो गया है। ये कटिंग मैंने इसमें लगा दी थी, ये इसमें ऐसे भी नहीं आ रहे हैं, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा इनको नीचे से हल्का करना पड़ेगा तब आ पाएंगे। लेकिन ये ऐसा है कि इन्होंने जड़ पकड़ रखी है अच्छे से, तो कई बार ऐसा हो गया कि इतनी गर्मी में मैं कटिंग लगाऊं और कटिंग ना चले। हाल तो ये रियो प्लांट इतना अच्छा है, आप इसको ज़रा सा काट के कहीं गाड़ दो ये वहीं हो जाता है, बहुत ही सुंदर चलता है। मैंने एक पौधा लिया था ट्वेंटी रुपीज़ का, एक डेढ़ साल हो गया, और इसके इस वाले के इतने पौधे हैं मेरे घर में इस समय बहुत सारे। और ऐसे ही मैं थोड़ी थोड़ी सी मट्टी इसमें डाल दूँगी और ये अब ये मेरे परमानेंट पौधे हो जाएंगे वहाँ पे। ये पौधा सूखता नहीं है कभी भी, बहुत सुंदर चलता है। मुझ और दो कलर का होता है, नीचे से पर्पल होती है इसकी पत्ती और ऊपर से ग्रीन, तो रखा हुआ भी सुंदर लगेगा। और ये मैं पोट ब्लैक एंड वाइट लेके आऊँ, मुझे दिख गया अचानक ये रोड पे, तो मैं वहाँ से ले आई। मैं चलो दो ले लेती हूँ, एक इधर रखा जाएगा एक उधर, और दूसरे में भी मैं इसे लगा दूँगी पूरा करके। और मैं काम ढूंढती रहती हूँ कि आज क्या करूँ, आज क्या करूँ। तो बस देखो रोज़ के मेरे जो व्लॉग होते हैं इसमें आप समझ के चलिए कि एक छोटा सा कॉर्नर गार्डनिंग के लिए तो परमानेंट है, क्योंकि ये मेरा परमानेंट काम है जहाँ भी मैं देखती रहती हूँ कौन सा पौधा ख़राब हो रहा है, किसमें क्या करना है, तो बस उसी काम में लगी रहती हूँ। अब मेरे ये दो पोट बनकर तैयार हो गए हैं। जो गमले खाली हुए हैं ना, इनमें मैं क्या करूँगी, मेरे पास ये रियो प्लांट है, मतलब ये भी मैंने कटिंग से ही लगाया था, जो अभी अभी बड़े वाला देख रहे हैं, लेकिन ये अब इतना बड़ा हो गया है, तो अब इसकी मैं जितनी भी बड़ी बड़ी ब्रांच है सब निकाल लूँगी तोड़ तोड़ के। और ये इतनी आसानी से टूट जाता है, इसे तो कैंची से काटने की ज़रूरत नहीं, बस हल्का सा हाथ लगाओ तुरंत टूट जाता है। बहुत सॉफ्ट पेड़ है ये। तो अब इसकी जितनी भी बड़ी बड़ी एक्स्ट्रा ब्रांच थी ना, वो मैंने सब काट लिया। और ये तीन चार गमले खाली हो रहे हैं मेरे पास, तो इनमें सब में मैं रियो प्लांट लगा दूंगी, क्योंकि रखा हुआ भी अच्छा लगता है और ग्रीनरी तो चाहिए और क्या। तो सारे गमले जितने भी आपके पास खाली हैं सब ऐसा भर दीजिए आप। तो इस तरह आप रियो प्लांट का dividation कर सकते हैं। और ये इनमें से एक भी पौधा नहीं मरेगा, मेरी गारंटी है। जब चल जाएंगे मैं सारे आपको दिखा दूंगी। और ये एक मेरी हैंगिंग बास्केट जो मैंने लगाई थी नहीं चली, तो इसमें भी मैंने यही लगा दिया है।
देखो वेस्ट कितना निकल गया है। और मेरा एक ये सर्दियों के फूल का पौधा था, ये भी ख़राब हो रहा था, तो इसकी मट्टी देखो कितनी भुरभुरी है। मट्टी मैं सब में ही बहुत अच्छी करके डालती हूँ। तो अभी इसमें मैं क्या लगाऊंगी, स्नेक प्लांट की पत्ती। और लोग कहते हैं ना कि ऐसे करके लगाओ, ये केमिकल लगाओ, वो लगाओ। देखो मैं बहुत ज़्यादा उसमें विश्वास नहीं करती, मैं बिल्कुल सिंपल गार्डनिंग करती हूँ। ये तीन पत्ती मैं बड़े प्लांट में से ले आई हूँ और ऐसे खुरपी की मदद में से बीच में से मैं इनके एक के दो कर दूँगी, तो मेरे पास तीन से छः प्लांट हो जाएंगे। और इस मट्टी में इन इनको मैं लगा दूँगी, थोड़ी सी छायादार जगह में रख दूँगी, तो इन्हीं से मेरे अलग-अलग प्लांट बन के तैयार हो जाएंगे। और ऐसा मैंने पहले कई बार करा है, बिल्कुल सक्सेस होते हैं। इस प्लांट को उगाना बहुत आसान है, छोटी से छोटी पत्ती भी इसकी उग जाती है। बस सब्र आपको होना चाहिए कि भैया आज लगाई तो आज तो उगेगी नहीं, कम से कम आप दो तीन महीने में देखना ये बिल्कुल उग के तैयार हो जाएंगे। और अभी मैं हल्की सी फुहार सी लगा देती हूँ इन पर पानी की, जिससे ये थोड़े पहले ऊपर से नहा लेंगे और फिर मग्गे से भी इनमें थोड़ा थोड़ा पानी दे दूँगी, क्योंकि Rio प्लांट थोड़ा सा ऊपर से गंदा सा हो रहा था, धूल सी लग रही थी। तो अब सब में पानी दे दूँगी अच्छे से और इन्हें सबको रख दूँगी छायादार जगह में। और छायादार जगह का मतलब ये नहीं है कि आप इन्हें बिल्कुल अंधेरी जगह में रखो, जैसे बड़े पौधे हैं ना तो उन पौधों के नीचे रख दीजिए, तो वहाँ भी इन्हें मतलब कम धूप मिलेगी और हवा पानी भी मिलता रहेगा और नमी भी मिलती रहेगी, तो वहाँ ये अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। या टीन शेड में, या जहाँ धूप बिल्कुल कम आती हो, आती तो हो थोड़ी सी तेज़ रोशनी हो, तो वहाँ भी अच्छे से चल जाते हैं। बस ये हैंगिंग बास्केट भी मैं टांग के आ जाऊंगी। और अब नीचे लेके चलते हैं, जो मैंने ये नीचे के लिए पौधे लगाए हैं ना, तो इन्हें नीचे लेके चलते हैं आराम आराम से। पायल यहीं ऊपर बैठ के पड़ रही है, तो बस इन्हें लेके चलती हूँ मैं। अब इन्हें भी नीचे लगा देंगे।
मेरे परमानेंट प्लांट हो जाएंगे यहाँ।
अच्छे लग रहे हैं ना?
हम्म।
Thank you. मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं, आपको कैसे लगे हैं ज़रूर बताना। और अगर पसंद आई है वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। और channel पर पहली बार आए हो तो channel को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक सभी को नमस्ते और राधे राधे, बाय बाय।